आज मैं आपके साथ हरी वाली मूंग की खीर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी भी है इस खीर को हर कोई एक कटोरी से ज्यादा ही एक्स्ट्रा लेकर खाएंगे क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंज और इसे हम गू इसी के साथ थोड़े से बारिक वाले चावल डालेंगे जो रेगुलर हम घर पर इस्तमाल करते ना बस उसी को डालेंगे वन फोर्थ कब जितने इसमें चावल डालेंगे दो पानी से अच्छी तरह इसे धो लेते हैं इस मुंग में लो फेट और हाई प्रोटीन होता है मुंग को बहुत तरीकों से बनाये जाता है दाल बनती है सुकी सबजी इसकी बनाते हैं इसके दोसे बनाये जाते हैं वड़े भी इसके बहुत ही मतेके बनते हैं और इस मुंग के स्प्राउट को जो है सलाद में भी इस् अब ढखक कर 4-5 सीटी आने देते हैं और ये देखिए 5 सीटी आ चुके हैं और ये बहुत अच्छी तरीकी से गल चुकी है अब इसमें गूर दालते हैं गूर दालेंगे देड़ कब जितना कद्दू कस किया हुआ अपने टेस्ट के साब से आप ज़्यादा कम कर सकते हैं गूर को अच्छी तरह मिक्स करके मेल्ट होने देते हैं गूर मेल्ट होने के बाद 2-3 मिनट के लिए अच्छी तरह पका लें और गैस की फ्लेम को स्लो कर दें मुंगा चावल गलने के बाद यह देखिए गूड के साथ एकडम गाड़े हो चुके है इसे पतला करने के लिए आप इसमें दूठ डालेंगे गरम करके ठंडा किया हुआ दूठ डालें या फिर बिलकुल थंडा दूठ भी इसमें डाल सकते हैं गरम दूद इसमें मत दालिएगा नहीं तो दूद जो है फट जाएगा तो आप दिखिए इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे जितने आपको इसकी कंसिस्टंसी रखनी है आप इसमें दूद दालिएगा तो थंडी होने के बाद भी थोड़ी से गाड़ी हो जाती है तो आते समय जब यह नारियल के रेशे आते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगती है खीर तो इसे आप ज़रूर डालें तो मिक्स कर लेते हैं इसे भी अच्छी तरह बस अब 2-3 मिनट के लिए और पकाएंगे हाई फ्लेम पर और गैस की फ्लेम को बंद कर लेगे इस खीर की एक ख तोड़े से ड्राइफूट डालते हैं तो ड्राइफूट में मैं यहां पर सिफ काजू डाल रही हूं आप अपने मन पसंद कोई भी ड्राइफूट में डाल सकते हैं तो घी गर्ब कर लेंगे एक च्छोटी कटोरी जितना और काजू डालकर स्लो फ्लेम पर हलका सा बुन तो आप मुझे फेस्बूक पर भी फोलो कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है तो ट्राइफूट भी देखिए हलके से आप भुन चुके हैं या इसकी फिलिम को बंद कर लेते हैं जिस बॉल में हमें खीर को सर्फ करना है उसमें खीर को डाल लेते हैं और उपर से ये घी और काजु का तड़का देते हैं और भी बहुत तरीकों के डैजर्स मैंने चैनल पर अपलोड की हुए हैं उन्हें भी आप जेकत जरूर ट्राइ करें तो अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें तो फिर मिलते हैं ऐसी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अला हाफीज थैंक्स पर वाचिंग